नमस्कार दोस्तों कैसे हैं मैं आपका अपना श्रावन से आप दोस्तों इस समय जिलास्तरिये प्रतिभाग होज प्रतियोगिता एक्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12-2 के बीच राजस्तान की 270 प्रिक्षा केंद रूपी दी है पांचमी चटी साथमी आठमी नवी दसमी ग्यार में बारवी और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो सोलिशन सील सी सीकर के यूटूब चल प्लेटफॉम पर क्यों सही कह रहा हूं बोलो पेपर कैसा रहा बजाया देखो ओमार सीट मिली हाना एक इतना सुन्दर सा पेपर आपके पास आया अबजेक्टि क्या प्रचे हैं यह फिर नहीं इस एक्जाम का मकसद है कि 5 प्रचे को बिच्चे को बता दिया जाएं कि ओमार सीट क्या होती है औप्जेक्टि वे ग्युकुति अब अफोए क्यों थे पैया होगा फिर बी उस ने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे वोईशना देख्र् क्लास का अलग लगे वीडियो स् Glue concurrent है पूरा वीडियो सोलिशन देठे आपको किसी भी प्रष्ण में लगताए कि हम ने स Oreo दे दिया कि गलत है तो प्लीज आप अपना नाम अपनी क्लास अपना रोल नंबर प्रोक्ष्टर नंबर लिखके मेरे इस टमबर पे डाबल नाइन टू एट सेवन थ्री डाबलेट डाबलेट एड़शन टरवर्ड बोलो हाया ना और 27 तारीक की रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आ जाएगी इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 परवरी को ही रात को नो बजे हमारी साइट पे साइट कुन सी dtsc.clc.in यानि इस एक्जाम की जो भी स्ट्री है वो सारी नहीं रहेगी अब फिर से एक बास स्लाइट देख लिए dtsc.clc.in ओके एक्जाम हो गई वीडियो सोलिशन देख लिया डाउट खतम होगे आंसर मिला लिए नंबर चोड़ लिए ओके डियर रिजल्ट कब आएगा धाना आपको रिजल्ट आएगा तीन मार्च को शाम को पांच बजे तहां वो इस साइट पे जाओ देख आप साइट पे जाओगे ये रिजल्ट की साइट खुलेगे तीन तारी कोई पांच बजे देख ले रहा अपना रोल ओमर फीड करो अपना मोबाइल ओमर फीड करो अब रुसकार कब दिये जाएंगे लो लिस्ट पड़ी वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखाओगा न किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी स्लाइड पे हाँ सीकर चूरू जूनू अजमे रास्समंद की डैट्स हम फोली के बाद देंगे क्योंकि आपको पता पांच मार्श से लेके सोड़ा मार्श तक लगातार में फंक्शन कर रहा हूँ हाँ मैं खुद आ रहा हूँ सा बिलकुल बिलकुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा नो डाउट लोड रहेगा बागदूरी रहेगी लेकिन दोस्तो जहुपड़ीं बैटी खुपड़ियों को आगे बढ़ाना परतीबाओं को तलास कर आगे लेके जाना मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवन गाउं बैटे होंगे मेरे जैसे बहुत से श्रवन को श्रवन C.L.C. तक के मुकाम पे पहुंचाने का भियान आखरी सांस तक रहेगा मेरा CLC बाई चांस नहीं है साब आज के 26 साल पहले ज़सीकर में मैंने कोचिंग स्टार्ट किया था माफी चाहता हूँ गलत थब काम ले रहा हूँ अपने आप में कैरियर का स्टेड केस थाई आज तो लोग नकल करते हैं यहाँ आज तो चलते हैं बाजार में कोई भी अपने खेला लगा लेता है लेकिन हमने सीकर की जमीन पे एक बीज बोया उस बीज की खुश्बू है कि आज हजारों हजारों बेटा बेटी हर साल CLC के मादियम से मेडिकल में जाता है आईटी में जाता है CLC ना किसी की होड में बनी ना किसी को तोड के बनी CLC मूल बीज है एक विचार बीज है जो जमी फोड के बनी और इसलिए दोस्तों आज 270 गार्डियन साब सोच के देखो जाजस्तान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एक्जाम पेपर की क्वालिटी आपके सामने है अल्टीमेट पेपर उसका रिजल्ट कब आएगा आप वीडियो सोलिशन देख रहे हैं आप की देख रहे हैं उसके बाद फंक्शन और हर जिले पर आकर ऐसा नहीं कि एक्जाम काली फिरिम में आओ सीकर आजाओ पुरसकार लेने क्यों भैश सीकर क्यों आओ सीकर दो बाद की बात है आपके जिले पर आकर आपका पुरसकार बितुन क्या जाएगा डेट हो टाइम आप जिरूर प्लीज वाच कर ले हाँ पुरसकार बितुन सामारों में सबी मेरे अपने साधरामंत रिते हैं जिन बच्चों ने एक्जाम दी है उनको तो आने आना है अन्य बच्चे भी मोटिवेस्टन सेमिनार भी होगा मरा वहां उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं वसे इस कोरणा के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेस्टन से बहुत से परतेक्ष एपरतेक्ष मेरे अपने जुड़े होगे हैं आपको धाना ना बट डेली शाम को साधे 6 वजे CLCC कर फेस्पूट पेज CLCC कर यूटूब चैनल और श्रवन CLC मेरे तो पेज है उन सब पे साधे 6 लाइव आता हूँ आज मिरे बहुत अच्छा लगा आज लेटेस्टी वीडियो से पहले हमारे भरतपूर के दो परीक्ष बहुत ही गाउं के सिंपल से किसान भाई आए उनने कहा चोधरी साब हम आपका लाइव देखते हैं अंगों पानी आ गया उस दिन पता लगा कि दोस्तों अखिकत यह है बगवान कुष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी कि करम को मन से क्या जाए तो फल की इच्छा करने कहा हो सकता नहीं है फल बगवान अपने आप देता है तो देरा सी एलसी को कि वापस पॉइंट करते हैं ठीके डियर रख्जाम होगी वीडियो तो सुन्दे के लिए की आगई पांच मार्च से सोड़ा मार्च तक आपको फंक्शन में आने के लिए पुरुष्कार के लिए आपको अपने हाँ सीकर आने के बाद आप पुरुष्कार बाद में ले सकते हैं मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूँ फंक्शन जिस डिस्टिक एडिकवाटर फंक्शन पी आपको पुरुष्कार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा एडिमिट कार साथ लाना होगा और नगत पु सिखाती है सीएलसी जीतना सिखाती है जीना सिखाती है यह सुनना देखना है आपका अपना श्रावन आपके खुद के जिले में आ रहा है आप से बात करने के दिए हर दिन सूबह स्वाटर शाम दोनु टाइम मीटिंग्स लोड रहेगा और फिर भी एक जुनून है फिर कि किसी सामाले से परिवार के बच्चे को दिली एमस बَّहिजरा है सबस बड़े हैं तो काम करना है पड़ेगा ना सब सपने बड़े हैं तो जगनाई पड़ेगा साब कलाम साथ की बात सब बहुत अच्छे लगती है कि सपने वह नहीं होते हैं सपने नहीं को पुरा करने के लिए हम जिले जिले गाउं गाउं डगर डगर गुम रहे हैं क्योंकि माफि चाहता हूँ उन लोगों पे तो बहुत रखवाले हैं जिनके घर में अर्थ भी है गाइडलाइन भी है श्रावण और सीलसी तो उनके सार्थी है जिनके घर में यह नहीं पता आईटी मेडल का होती है अर्थ का भी थोड़ा भाव है थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है वो गवराय नहीं आपके साथ आपका श्रवन है ना आपकी सील सी है ना करेंगे और मेरे सारे अपने प्लीज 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 निवेदर आपके भाई का सारे अपने इस विजो सव में इसको नाम विजो सो बोल दो आप सब साधरामंति से तेम सील से तुड़े विल डिसकूस अब डिटीए सी पेपर 2022 फरस्ट क्रिशन है इस यहां विच आप दो फॉल्लाइंग फोर्स इस अ कॉंटेक्ट फोर्स यानि हमें बताना है कि निम्न में इसे जो भी फोर्स है वो कौन सा है एक जो संपर्क बल है तो हम जानते हैं पॉर्स वो ग्रेविटी नहीं होता है मेगनेटिक फोर्स भी नहीं होगा लेकिन जो सो friction होता है वो क्या होता है contact force होता है अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है two objects repel each other this repulsion could be due to दो बस्तुएं एक दूसरे को परतिकर्शित करती है यह है परतिकर्शन हो सकता है यानि हमें यहां पूछा है किसी repulsion की बारे में तो वो होगा either a magnetic or an electrostatic force यानि यहां पर हो जाएगा fourth option ब if we apply oil on door hinges the friction will तो हमें बताना है कि friction क्या होगा तो हम जानते हैं कि friction oil से क्या होगा decrease होगा यानि यहां पर third option क्या हो जाएगा बिलकुल correct चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ fourth question at oe car released with the same initial speed will travel fastest होनी यानि एक समान प्रारंबिक चाल से चलती हो ही कोई खिलोना कार का सबसे अधिक मलवू तेजी से कब चलेगी जब friction कम होगा यानि polished marble surface अब हम चलते हैं next question की तरफ यानि fifth number question है an object is vibrating at 50 hertz और what is its time period देखे हर्ट यानि हमारे को यहां पे frequency dv है और time period पूछा है तो हम जानते हैं time period का formula क्या हो जाएगा one upon new अगर हम इसे solve करेंगे तो यह हो जाएगा one upon fifty तो हमारे पास finally answer आ जाएगा point zero two second ओके तो यहां पर first option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct हो जाएगा अब हम चलते हैं next question की तरफ six number question है loudness of sound depends on यानि ध्वानी की जो प्रबलता होती है वो किसके उपर depend करती है तो हम जानते हैं कि जो amplitude होता यानि जो आया करती है अब हम चलते हैं next question की तरफ seven number question है and electric current can produce यानि विद्यू धारा उत्पन कर सकती है तो देखिए विद्यू धारा यान electric current उत्पन कर सकती है chemical heating and magnetic effect यानि ये तीनों के तीनों ही कोई भी जो electric current होती हो प्रोड्यूस कर सकती है next question देखिए eight number question which of the following metals is used in electroplating to make object appear signing signing के लिए use करेंगे हम chromium यानि यहां पर second option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct चलिए next question की तरफ हम चलते हैं nine number question देखिए आप part of eye which control the light entering is called यानि हमें देखना है कि नेत्र का वह भाग जो प्रवेश करने वाले प्रकास को नियंत्रित करता है तो हमें पता है कि जो आईरिस होती है वो इससे क्या करती है कंट्रोल करती है यानि first option बिल्कुल correct हो जाता है अब हम चलते next question की तरफ देखिए टैन नंबर question a diamondized virtual image can be formed by which of the following यानि हमें देखना है कि virtual image किस से बनेगी तो हम जानते हैं कि जब भी हम convex mirror यूज करते हैं तो हमें इस प्रकार की image मिलती है देखिए next question 11 number question a virtual image three times the size of object is obtained with a concave mirror of radius of curvature 36 centimeter the distance of the object from the mirror is हम जानते हैं यह formula यह पहले भी आ चुका है 1 upon f equals to 1 upon v plus 1 upon u अब बच्चों यहां पर आपको sign का ध्यान रखना है कि यहां v और u जो है वो negative में अगर आपन रखेंगे क्योंकि इसकी theory कुछ इस प्रकार है कि हमें इनको negative में रखना ही पड़ेगा तो finally हमारे पास जब हम calculation करे तो यह answer भी negative में आएगा और answer आएगा हमारे पास minus 12 cm ओके तो यहां पे second option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct आप लोगों को यही formula apply करना है चलिए अब हम चलते next question की तरफ next question है the focal length of a convex mirror is 20 cm its radius of curvature will be तो हम जानते हैं simply यहां पर क्या हो जाएगा इस 20 का double हो जाएगा और finally radius of curvature हमें मिल जाएगी तो 20 का double सीधा सा हमें करना है तो यहां पर 40 cm क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा बहुत easy सा question था देखिए 13 number question sun appears to move from east to west around the earth this means that earth rotates from यानि हमें देखना है प्रित्वी के चारो और सूर्य पूरव से पस्चिन की और गती करता प्रतीत होता है इसका आर्थ है कि प्रत्वी घुर्णन करती है तो हमें यह देखना है कि earth कैसे घुर्णन करेगी अर्थ का rotation कौन सी direction से किधर की तरफ रहेगा तो हम जान सकते हैं कि अगर हमें sun दिया है east to west तो earth का अंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इसका opposite यानि west to east हो जाएगा आप लोगों को समझा रहा होगा देखिए next question 14th number question है which of the following is not a source of air pollution यानि air pollution का source कौन सा नहीं है तो देखिए automobile exhaust ये तो है source air pollution का burning of firewood ये भी क्या है source है power plant भी क्या है source है लेकिन जो wind मील यानि पवन चक्की होती है वो वायू परदुशन का source नहीं होती है चलिए next question देखते है 15th number question which one of the following solutions will not conduct electricity यानि electricity को conduct कौन सा नहीं करता है तो हम जानते हैं कि ये सारे के सारे जो options हैं वो electricity को conduct करते हैं जबकि vegetable oil electricity को conduct नहीं कर सकता है क्योंकि electricity को conduct करवाने के लिए या तो हमारे पास free electron होने चीए या हमारे पास क्या होने चीए free ions होने चीए vegetable oil में ये दोनों ही चीज़े नहीं होती है जिस वज़े से यहां पर हमारा answer क्या चला गया vegetable oil चलिए नेक्स्ट किशन देखते हैं 16 नंबर किशन फिजक्स पार्ट का लास्ट किशन है आउटर मॉस्ट लेयर ऑफ अर्थ इस कॉल्ड यानि हमें देखना है कि प्रित्वी की सबसे बहारी परत क्या कहलाती है तो बच्चों बिलकु सीधा सा आंस्वर है कि प्रित्वी की सबसे बहारी प्रत क्या होती है क्रस्ट होती है यानि भू प्रपर्टी होती है देखिए 17 नंबर जो किशन है वह कुछ इस्पकार है अदे यूनिट्स यूज इन दो फॉर्मेशन आफ पॉलीमर यानि पॉलीमर की फॉर्मेशन में कौन सी फॉल्मुईग मिक्सेर वLou्मेशन वे Els वोर्टरगेश हमें देखना है कि इनमें से कौन सा एक मिक्सर मिक्सर है जो करता है देखिए COP धिक स्ट का फर्मूला हम जानते हैं 22- Son carbon-monoxide और hydrogen का मिसरन जो होता है ? Mr. Cか by लीथियम का atomic number, यानि हमें देखना है atomic number of lithium is, आम लोग जानते हैं, first पे होता है hydrogen, second पे होता है helium and third पे होता है lithium, तो यहाँ पे atomic number lithium का कितना है बच्चो, 3 है, I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा, अब हम चलते हैं next question की तरफ देखिए, next question हमारे पास कुछ प्रकार है, which of the following element is metal, यानि हमें देखना है कि कौन-कौन से element यहाँ पे metal है, देखिए sodium है magnesium है helium है, हम लोग जानते है helium क्या होती है, non metal होती है, जिब कि sodium और magnesium दोनों ही क्या है, metal है, यानि यहाँ पे third option एक्दम correct है, यानि बहुत first and second, चलिए, अब हम चलते हैं next question की तरफ, next question देखिए, inert gases are also known is by the following name, यानि inert gases को हम और कौन-कौन से name से जानते हैं, तो हम सभी लोग जानते हैं कि जो inert gases होती है, वो generally reaction नहीं करती है, इसलिए हम इनी क्या बोलते है, noble gases बोलते हैं, क्या बोलते है, बच्चो noble gases यानि यहाँ पे क्या हो जाएगा, first option एक्दम correct हो जाएगा, तो होप आप को समझ आ रहा होगा कि इनके solutions किस प्रकार से आप लोगों को कलने थे, देखिए, next question जो है, 23 number question, molecular formula of water is, यानि हमें देखना है कि water का molecular formula क्या होता है, बच्चो हम बार-बार बोलते है, h2o, s2o, तो यहाँ पे आप लोगों को simply answer देना था, कि h2o क्या है, water का molecular formula है, यानि यह पे first option क्या है, एकदम correct है, चलिए, अब हम चलते है, next question की तरफ, question number 24, in which of the following state is water at room temperature, यानि water जो होता है, वो room temperature, room temperature पे किस state में present होता है, तो हम जानते हैं कि जो water है, वो solid form में भी present हो सकता है, liquid में भी हो सकता है, और gas में भी हो सकता है, लेकिन room temperature पे water क्या होता है, बच्चो liquid form में present होता है, यानि यहाँ पे second option क्या हो जाएगा, एकदम correct हो जाएगा, चलिए, अब हम चलते है, next question की तरफ, next question हमारे पास है, 25th number question, तो first man-made fully synthetic fiber, बहुत ही अच्छा question है, और इसका answer क्या है, nylon, nylon क्या था, first man-made fully synthetic fiber था, ओके तो इसका answer क्या हो गया, first option nylon, आगे 26th number question, NCA form of fossil coal is, यानि हमें बताना है, कि जो fossil coal होता है, उसका oldest form कौन सा था, यानि सबसे oldest form हमें पता लगाना था, तो हम सभी जानते हैं, कि जितना भी coal है, fossil coal है, उसका oldest form, anthracite होता था, क्या होता था, बच्चों, anthracite जो हम जानते हैं, last layer होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, anth क्या हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा, I hope आप लोग समझ रहे होंगे, अब चलते हैं, next question की तरफ, natural gas mainly contents, यानि हमें देखना है, कि natural gas जो होती है, वो mainly क्या contain करती है, तो हम सभी जानते हैं, कि जो methane होती है, क्या होती है, बच्चों, methane जो होती है, वो mainly natural gas में present होती है, तो य next question की तरफ, देखे, next question आप लोगों के सामने है, 28 number question, the full form of CNG, बहुत ही easy सा question था, कि CNG का full form क्या होता है, तो हम जानते है, compressed natural gas is full form of CNG, चलिए, अब हम चलते हैं, next question की तरफ, the non-metal used in vulcanization of rubber, यानि रबबर के vulcanization में हमें, कौन सा non-metal यूस करना होता है, जो होता है, बच्च बहुत ही easy सा question था, यह भी चलिए, next question की तरफ, चलते है, the metal that forms a self-protecting, self-protecting film of oxide to prevent corrosion is, यानि हमें याँ देखना था, कि corrosion से अगर self-protecting layer कोई element बना रहा है, तो वो कौन सा होगा, उसकी oxide की layer बनती है, इतना hint भी दिया है, तो हम जानते हैं, कि aluminium जो होता है, अब वो खुद की चारों तरफ क्या बना लेता है, बच्चों, oxide की self-protecting layer बना लेता है, जिससे यह corrosion से resistant होता है, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, किसका answer क्या होएगा, second option यानि aluminium इसका answer होएगा, चलिए, अब हम चलते हैं, next question की तरफ, question number 31, देखिए आप लो अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं, अगले किशन की तरफ, starting from the base, of the flame, a flame haz, यानि यह पूछ रहा है कि किसी भी flame की अगर हम बात करें, तो इस flame में कितने zone होते हैं, यानि flame को कितने zone में divide किया गया है, तो हम जानते हैं, four zone में हम किसी भी flame को divide करते हैं, ओके, तो यहाँ पर answer क्या हो जाएगा, fourth option एकदम correct answer हो जाएगा, चलिए, अब हम चलत हैं, नेक्स्ट किश्चिन की तरफ नेक्س्ट किश्चिन है, 33 किश्चिन की थार्टी- धर केमेस्टि कई लास्ट पोंट्सर लास्ट उसला है, लास्ट किश्चिन है, देखिए, अने चारल फाइबर इन में से कौन कौन से हैं, विमा स्थी पता एक नेच्ट friendly होता है, बू सब्सक्राइब करते हैं तो हम जानते हैं कि यह कभी भी प्लांट रूट को डेमेज नहीं करता है तो यह रोंग हो गया सेकंड ओप्शन की तरफ चलते हैं इट टैक्स और्गेनिक मैटर फ्रॉम दे सोईल सर्फेस डिपर इंटू दे सोईल फॉर एब्जॉप्शन बिल्कुल सही है कि यह म्रदा परस से कार्बनिक परधारतों को पादपो द्वारा आउसोसन है तो म्रदा की गहराई में ले जात है इसलिए आर्थ वर्म क्या होता है बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट माना जाता है फार्मिंग के लिए चलिए सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया नेक्स्ट कुशन देखते हैं 35 नंबर कुशन फर्टिलाइजर्स आर केमिकली रिचिन यानि हमें देखना है कि इन में से कौन सा है जो फर्टिलाइजर में यूज होता है तो हम जानते है नाइट्रोजन भी फर्टिलाइजर में यूज होता है और पोटेशियम भी होता है तीनों ही हाई अमाउंट में यूज होते है यानि ओल अफ दीज क्या हो जाएगा इस कांस्वर हो जाएगा तो हम जानते हैं कि यहां पर जितने भी ऑप्संस है यह सारे के सारे ही क्या है यानि इसका अंसर क्या हो जाएगा जानते हैं एक अप्रेल 1973 यानि 1973 वन अप्रेल को यह स्टार्ट हुई थी तो सेकंड ऑप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल करें थर्टी एट नंबर क्यूशन दे क्लोन से डोली वस क्रियेटेड थ्रू विच ओफ दे फॉल्वाइंग टेक्निक गीवन बिलो देखें क्लोन भेड डोली निमन में से किस तक्निक से बनाई गई थी तो हम जानते हैं कि जब नुक्लियर ट्रांसफर हुआ था क्लोनिंग थी ती यानि यहां पर सेकेंड ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा केंद्रक इस्ताना आंतरन द्वारा क्लोनिंग क्लोन थी डोली भेड चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट किशन की तरफ फीजिकल एंड फीजियो लोजिकल कनेक्शन बिट्वीन मै यहां पर फॉर्ट और अबसराव आजयोगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कि तरफ बढ़ते हम फॉर्टी नमबर कुशन है लिविग सेल्स वर फॉस्ट अब्सवर और अब यानि हमें देखना है कि फॉस्ट लिविग सेल को किसने अब्सवर किया था तो हम ज गार्डिंग सेल डिवीजन वोज फॉस्ट प्रपोस्ट बाई यानि हमें देखना है कि यह जो ओमनी सेलूला है सबसे पहले किस ने प्रतिपादित किया था तो हम जानते हैं कि यहां पर रूडॉल्फ विडचो ने इसे प्रतिपादित किया था चली तो यहां पर फॉस्ट गया अब हम बढ़ते हैं तो जो नुटर लामटे एं तो यहां पर बौछ नुन नाइट्री तक्वयाइक को जाएगा नेक्स्ट किस अएट था ? कि तो पर गोघूल मोना।ो फॉस्ट पैरट्रिन कैस्ट करेक्तर पर बढ़ते हैं तो बड़ते हैं। तो पैनिसलीन हम जानते है को फंजाई से अप्टेन होई थी और उसे फंजाई का नाम क्या था पैनिसिलियम नोटेटम क्या था पैनिसिलियम नोटेटम यानि यहां पे third option बिलकुल correct हो जाएगा next question देखिए 44 number question which oxides are responsible for acid rain तो हम जानते हैं कि जो सलफर डाई ऑक्साइड होता है और जो नाइट्रोजन डाई ऑक्साइड होता है दोनों ही रेस्पोंसिबल होते हैं एसिड रेन के लिए यानि यहां पर करेक्ट ऑप्सन क्या हो जाएगा बोथ वन एंड टू नेक्स्ट किशन की तरफ बढ़ते हैं 45 नंबर किशन गंगा एक प्लान जो है वो लॉंच करा गया था नेक्स्ट किशन देखिए विच ग्लेंड इस मेक्स्ट ग्लेंड यानि हमें देखना है कि मिस्रित ग्रंथी कौन सी है तो हम जानते हैं कि जो पैनिक्रियास होती है वो एक क्या होती है मिक्स्ट ग्लेंड होती है तो यहां पर थर्ड क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट नेक्स्ट किश्टन की तरफ हम बढ़ते हैं विच होर्मोन इस दे प्राइमरी सेक्स होर्मोन ऑफ मेल यानि हमें देखना है कि जो नर होता है उसका प्राथमिक लेंगी का हार्मोन कौन सा होता है तो बहुत ही आसान सा किश्टन है सर्फेस इस कॉल्ड यानि प्रित्वी की सतह पर उत्पन होने वाली तरंगों को क्या कहते हैं तो इन तरंगों को हम कहते हैं सेस्मिक वेव यानि यहां पर फॉर्स्ट ऑप्सन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगले किश्टन की तरफ बढ़ते हैं 49 नंबर किश्टन सेट आप लोगों को यहां पर इंकरक्ट लग रहा है क्योंकि यहां पर देखिए स्पर्म के बाद यहां पर और विडक्ट आ गया जो कि क्या है बिल्कुल रॉंग है यानि यहां पर थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा नीचे दिया गया समुझ यह प्रजनन संबंदों का है जिसमें घलत सहीं जन तो हमें क् स्टेटमेंट चेक करना था तो आपको यह पढ़ना होता है कि यहां पर पूछा क्या गया है तो रॉंग था स्टेटमेंट तो वो कौन सा है थार्ड ऑप्शन यानि आंसर हो गया अपना थार्ड चली नेक्स्ट किशन देखते हैं फिफ्टी नंबर किशन दिजीज कोस्ट गुदवाइब टृट्ट जोड़ डिजीज होती है उसका नाम कया है तो हम जान तहे हैं पिजोमलेरिया होता है वो किस से होता है बच्छों प्रोटोजय कोता है अब इसके बार में बताना है कि यह कौन सी प्रपर्टी है यहाँ पर तिन प्रपर्टी दी कहीं है कमुलिटिव लो असोचिएटिव लो एंडिस्रिबुटिव लो नियम साथ चरिया या फिल वित्रन का नियम अब यहां से देखने पर मालूम चल रहा हbung कि तीन अपने पास में oh a very samen a b and see a bracket का मतलब होता है में अब कोदम हज़ा है कि यहां अब plus a multiply hoga cc it is is that is equals to our arachas abhi arachas haiya abhi a property kon si hothi ki a distribute ho ra hai b and c ke saad so that one is the distributive property so answer is three next question is question number 52 the multiplicative inverse of minus two upon five a minus two upon five kya minus two upon five kya a multiplicative inverse yaha phir baat karay gunan prathilom ki to multiplicative inverse hoota kya ki aisa number this ko aap kis value ke saad multiply karengi kiya koos ki multiplicative identity mill jaya or multiplicative identity hooti hai one indhi me baat karayi to gunan prathilom kishi number ko kis se apan guna karengi ki ki uska gunan tatsamak aajayi to you gunan tatsamak bhi kya hooga one hooga to number e hai isko a multiply karoogi iske reciprocal ke saad one upon e e se e cancel ho jayega to bache gaga kya indirectly aapne paas me bache gaga one to minus two upon five e iska aapko lelena hai kya simply reciprocal kya hooga negative hooga yaha phir multiplicative inverse bhi kya hooga negative option aapnech kralo minus five upon two that is option number two next question is the next question had the rational number that does not have a reciprocal yani ki aisa koon sa number aapne paas me hooga waha pari mei sankhya jis ka vidkaram nahi hoota hai to abhi ya hapa dhekho aapne paas me option hai zero one minus one or two one agar mei baat karo 12 ki to 12 ka reciprocal aapne paas me hooga that is one upon two a minus one ka reciprocal aapne paas mei minus one qua minus one hi ho jayega one ka bhi reciprocal kya hooga one hi hooga phir bacha zero zero ka jab aap reciprocal liko gisuppose zero ko metz zero upon one ka dhu ye kya ho jayega one upon zero to ye reciprocal to hai lekin yaha par value aapne ka si ho jati hai undefined ho jati hai hai or undefined ka mtlab aap ka sakti ho hai paribhashit jis ko haam paribhashit nahi karza to answer kya ho jayega option number first zero next question hai question number 54 or 54 kata the root of the equation a quiz ka root bata na root ka mtlab yo hoa ki waha x ki value abhiya equation aapne paas me x me x kiazi kya value rakhoghe ki ye to complete hai ye iska lhs equals to ho jay arhs kek to isko aap solve karo ke to ye hai 11 x minus five minus x plus six equals to 2 x plus 17 aapne haapne haapne ye karo ki jo variable terms hai unko aapne saath rakhou ye ho gya 11 x minus x kya 2 x ka aap transfer karo ghi lhs ki traf tuhi ho jayega minus me 2 x right hand side me aapke paas is 17 six ko aap shift karo ghi minus six or ya jayega minus plus ka kya ho jayega 5 11 minus x ho gya 10 x or 10 message 2 x jayega aapke paas miray jayega 8x equals to 17 minus six is fifth 11 or 11 plus five is 16 x ki value kya hooghe 16 upon 8 or 8 se divide karo ghe to 8 to 16 x ki value kya ho jayegi yaha p2 aapke ye hooghe aapka question number 54 next question hey question number 55 is 553 by 4th part of a number is 5 more than its 2 by 3rd part this statement in the form of an equation kisi sankhya ka 3-4 भाग उसके 2-3 भाग से 5 अधिक है समी करण के रूप में यह है कतन है तो आपके पास मिया पे इसकार option है यह कतन यह फिर जो अपने पास में statement दिया हुआ है उसको आप किस तरीके से रिपरसेंट कर सेके देखो क्या कहता है three part of a number किसी संख्या का तीन बटे चा तो वह संख्या अपन यहां पर मान लेंगे कि माना कि that number be x तो वह नमबर अपन ने x मान लिया है x का क्या लेना है three by fourth part तो three by fourth part of x is यानि कि यह किसके equal है five more than five more than का मतलब कि जो भी आएगा उससे five ज्यादा है it's a two by three इसके दो बटे तीन भाग से ज्यादा है तो यह हो गया two by three किसका एक्स का यह आपके पास में यह equation देदेगा तो यह हो गया three by four of का मतलब हो जाता है multiply आप x multiply करोगी यह हो गया three by four x equals to two x by three plus five अब इस form में आपके पास में यहाप equation नहीं है तो इससे मिलती जूलती यहाँ पर देखो two by three three x ठीक है two by three x minus three by four x हो सकता है क्या बिल्कुल हो सकता है कि जब आप three x को इधर shift करोगी equal में कहता है five लेकिन जब equal में five जाएगा तो यहाँ पर minus five आ जाएगा ना कि प्लस का five तो option first कैसा हो जाएगा गलत two by three x हो गया यह रहा माइनस में five इसके साथ माइनस में five नहीं है तो option number यह भी गलत हो जाता है फिर है option number third three by four x बिल्कुल है three by four x equals to two by three x plus five तो यह as it is आपको answer दिया हुआ तो option क्या हो जाएगा option number three is correct answer next question है question number 56 if x is an even number then the consecutive even number is यदि एक समसंख्या है तो उसकी क्रमागत समसंख्या क्या होगी आप देखो समसंख्या के बारे में यहाँ पर अपने को मालूम होना चाहिए कि समसंख्या है कौन सी होती है समसंख्या जिसको हम कहते हैं even numbers तो जब भी पहला आपके पास में ज़्यादा two four six eight and so on इस तरीके से आपके पास में even number है even number की definition क्या हुआ हुई a number divisible by तू या फिर आप कह सकते हो इट इस अ कि मल्टीपल आफ अ कि मल्टीपल ओफ या तो वो number two से divisible होना चाहिए या फिर वो number multiple होना चाहिए अब देखो यहां पर एक इसके बाद में आने वाला even number कौन सा होगा तो यहां पर आप देख रहे होगी इनका जो difference है कितने का चलता है नेक्स्ट मिलेगा फॉर पे आप प्लस टू करोगे नेक्स्ट इवन नमबर फिर नेक्स्ट क्वेशन है आपके पास में फ्वेशन नमबर फिफ्टी सेवन कि दिजिट्स ऑफ़ टू डिजिट नमबर डिफर बाई त्री दो अंकों की एक संख्या की अंकों की मद्ध है तीन का अंतर है तो यहां पर हम माल लेंगे कि जो दो डिजिट का नमबर है दाट इस एक्स वाई यह दो डिजिट का नमबर हो गया यह हो गया आपका वन स्प्लेस पे एक आई अंक और यह हो गया आपका दहाई का अंक टैन्स डिजिट ठीक अगर मैं इसकी एक्सपेंडेट फर्म लिखना चाहूं तो यह टैन्स पे है तो यह हो जाएगा टैन एक्स और यह हो जाएगा प्लस वाई अब क्या कहता है आगे इनका जो डिफरेंस है जो यह डिजिट है एक्स और वाई इन दोनों के बीचे में ड X-Y is equals to 3 यह हो गया अब फिर कहता है इफ डिजिट्स और इंटर सेंज एंड रिजल्टिक नंबर इस एड़े तो और इसनल नंबर यानि की डिजिट्स को आपको क्या कर देना है चेंज पहले आपके पास में था एक्स वाई जो आपका क्या रहने वाला है और इसनल नंबर X and the resulting number resulting number आपके पास में यह है yx is added to the original number तो xy पे original number पे आपके पास में resulting number है yx तो यह आपने add कर दिया is added to the original number we get 143 तोनों का add करने पे आपको क्या मिलता है 143 मिलता है what can be the original number तो original number पूछ है आपको xy बताना है अब यह आगी अपने पास में दो वीरियेबल में इसको आप convert करोगे यह हो गया इसकी expanded form 10x plus y plus 10y plus x equals to 143 x और y में अपने पास में relation है x minus y equals to 3 तो या तो आप x के लिए value निकालोगी यहां से मैं क्या कह सकता हूँ कि x is equals to 3 plus y तो यह हो गया 10x की जगह आपने क्या कहें दिया 3 plus y plus y plus यह 10y और plus x की जगह हो गया 3 plus y equals to 143 इसको solve कर लो करने पर क्या जाएगा अ कि solve करने पर है 1030 30 plus 10y plus y a 10y plus 3 plus y equals to 143 यह वाली तरम्स आपके पास में एक यह है एक यह है और एक यह और एक यह तो टोटल वाई कितने होगी 10 और 1020 21 22 22 वाई इक्वल्स तू 143 यह 30 हो गया 30 और 333 राइट साइट में आप ट्रांस्पोस करोगे तो माइनस 33 तो यह हो जाएगा आपके पास नंबर कितना 3-3 0 4-3 1 और यह हो गया ट्वंट ट्वाई की वेल्यू आगई आपके पास में 110 तो य की वेल्यू क्या आजाएगी 22 से आप सको निंबर को डिवाइड करोगी तो कितना हो जाएगा वाई is equal to 5 तो य की वेल्यू आपके पास में 5 आगई यह हो गया कौन सा और इजिनल नंबर अपने पास में था xy once digit आपको मिल गई 5 और यह value के बारे में पूछा है तो यह value क्या हो जाएगी इन दोनों का difference कितने का है 3 का x की value क्या हो जाएगी 3 plus y to 3 plus y की value 5 हो गई 5 plus 3 is 8 तो x की जगे आप क्या रख दोगी 8 तो आंसर क्या हो जाएगा 85 यह आपका आंसर होगा फिर नेक्स्ट क्वेशन है क्वेशन नमबर 58 अंगल सम ऑफ अ कॉन्वेक्स पॉलिगन विद एन नमबर ऑफ साइड एन नमबर ऑफ साइड के लिए फोर्मॉला होता है यह आपके पास में फॉर्मॉला होता है कोडिलेटर्स में जब भी आप बात करेंगे कारी लेटर में जो भी होता है इंगर सम प्रॉपट्व आपके होती है ट्राइंगल के लिए मैं ये और ट्रैंगल में lose होता一定要 दिगरी तो अब आगे जो भी दो यह आपके अपने पास में आगया एक केशिध्使त है इसको आप दो है ट्रेंगल में ब्रेक करो गे तो इसमें Angle Sum Property हो जाएगी 180 डिग्री और यहां पर Property हो जाएगी 180 डिग्री आगे आप जाओगे पैंटा कोनवरीक करीए इस को भी आप रिंत ciao कि अब त्राइंग्ल में ब्रेकद स्टाइंगल दूसरा और यह थीसरा इसकी प्रक्व पर इसको जाती है 180 और इसकी हो जाती है 180 यानिकि three times of 180 डिगरी यहां पर number of sides कितनी थी number of sides आपके पास में five ती यहां पर number of sides कितनी थी 40 और यहां पर multiply में 180 कितनी टांज है two times तो इसका formula हो जाता है 2 multiply 180 और इसका हो जाता है 3 multiply 180 similarly hexagonal shape के लिए आप जाओगी तर्स्ट ट्राइंगल थे थर्ड और यह तो फोर टाइम्स आपके पास में कितना आ रहा है 180 डिगरी नंबर आप साइड यहां पर कितनी हो जाती है 6 और यहाँ पर है number of sides 5 अब देखों यहाँ पर difference कितने का है थी त्री टाइम आपके पास में three triangles में break हो रहा है और यहाँ पर आपके पास में four sides थी तो यहाँ पर आया रहा है तू यहाँ पर six sides तो four times आपके पास में 180 डिग्री या फिर उसको four triangles में break किया जा सकता है अब यहाँ पर डिफ्रेंस है आपके पास में टू का तो four or two के बीच में difference two का five four three के बीच में difference two का six और four के बीच में difference two का तो formula यहाँ पर generate हो जाता है कि अगर मैं इसको कहूं कि यह inside है तो यहाँ पर डिफ्रेंस आपके लिए जा रहा है number of side और इसके बीच का यह हो गया n-2 और multiply में कितना चलता है 180 तो आपके पास में answer क्या रहेगा n-2 multiply by 180 अब next question है आपके पास 59 how many sides does a regular polygon है if each of its interior English 165 एक संबहु बुझ में कितनी बुझाएं होती है संबहु बुझ या फिर regular polygon की आप regular polygon की बात करेंगे तो ऐसा polygon जिसकी सारी की सारी साइड्स कैसी हो सेम एक जैसी हो लेंथ सेम होंगी हर एक एंगल उसका equal होगा और आगे कहता है यदि इसका प्रतिक आंतरीक कौन 165 डिग्री है तो आंतरीक कौन interior angle आपके पास में 165 डिग्री दिया गया है और फिर यह कहता है कि number of sides आपको बतानी तो अभी जस्ट लास्ट वाला question था कि interior angle n-2 multiply by 180 degree is equals to आपके पास में कितना हो गया 165 यह तो है complete angle sum ठीक है और आपके पास में दिया गया कितना 165 अब यहां पर आप दूसरी property भी यूज कर सकते हो इस formula से यूज करना चाहिए तो यह भी है exterior angle के लिए आपके पास में formula चलता है क्या कि number of side multiply by angle is equals to 360 degree यहां पर exterior angle के लिए चलता है कि कोई भी आपके पास में polygon होगा उसका जो exterior angle है यह कौन है उनका जो सम है कितना होता है 360 अब आपके पास में यहां पर देखो एक interior angle आपके पास में दिया गया 165 डिग्री तो इसका बहिश कौन निकाल लोगे तो 180 में से आप 165 को माइनस कर दो तो कितना आजाएगा आपके पास में 15 कि 15 डिग्री हो गया तो नंबर आप साइड्स multiply angle हो गया आपके पास में exterior का 15 डिग्री इस इकोल स्टू कितना हो जाएगा 360 डिग्री तो तो इंटीर एंगल आपको दिया है 165 डिग्री और जो आपके पास में लास्ट कोशन था कि एंगल सम किसी भी पॉलिगन के लिए एन माइनस तू multiply by 180 डिग्री होता है यह तो complete एंगल सम है अब आपके पास में एक इंटीर एंगल का दिया हुए तो डिवाइड बाई कितना गर्दोगी एंट इस इकोल स्टू 165 डिग्री है तो यह एक एंगल का मेजर्मेंट हो जाएगा यह हो गया एंग माइनस तू multiply 180 डिग्री इस इकोल स्टू 165 इंट अब इसको आप सॉल कर लोगे तो भी आंसर कितना आएगा 24 आएगा चलो मूब करते हैं नेक्स्ट क्वेशन की तरफ और नेक्स्ट क्वेशन है आपका प्रॉपर्टी का काम है यदि एक समांतर चतुर बुझगी चारो बुझाय समान किस-किस में होती है या तो होता है होता है इसक्वाइर में या तो होता है इसक्वाइर में कि वर्ग में या फिर होता है किसमें कि रॉंबस ठीक है कि अब अच्छा प्वेशन हो गया क्वेशन है अब यहां पर आपको कहता है कि पैरलेलोग्राम है इक्वल एड्जेसेंट एंगल है चारुबजाई समान है तो चारुबजाई समान के लिए दो ही बाते अपने पास में या तो वो क्या होगा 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 या फिर होगा रॉंबस होगा या तो सम्चत्रभूजजण होगे तो उसक्वायर में सारे के सारे एंगल कैसे होते हैं है टीक्वल और मैजर्मेंट उनका होता है धीज तो यहां से डेक्टेंगल हट गया क्योंकि इसमें कोई भी आपके पास में पर यह पर सारे के सारे इंगल कितने को यह में सारी साइड कैसी हो गई है इक्वल हो गई ठीक है अब यह एंगल अब परलेलोग्राम तो है अपोजिट साइड परलेल होंगी और इनके जो एड्जसेंट एंगल से जो आसन कौन है उनका जो योग है वो कितना होगा हमेशा 180 डिग्री ही होगा तो देखो 120 और प्लास 60 डिग्री भी कितना होता है 180 डिग्री यह सारी चीज़ें किसी में होंगी सम चत्रूबुज में होंगी चलो मूब करते नेक्स्ट क्वेशन की तरफ नेक्स्ट क्वेशन आ गया स्क्वेशन नमबर 60 वन और 61 देखो कहता है यह कि तो फोर एंगल्स अफिर कोडिलेटर में जो एंगल सम है वो कितने का होगा 360 डिग्री का अब रिश्यों आपको दे दिया 123 और फोर यहां पर जो कॉमन था वह आप मालोगे कि मल्टिपल ओफ एक्स है तो पहला एंगल हो जाएगा 1 एक जिसको आप क्या कहते होगी एक्स दूसरा हो जाएगा 2 एक्स तीसरा हो ज और 36 और प्लस 4 10x एक्वोल्स टू 360 डिग्री एक्स इक्वोल्स टू कितना हो जाएगा 36 डिग्री अब यहां पर पूच्छा है कि छोटे कोन का माप है smallest एंगल यहां पर देखो रेश्यों में सबसे छोटा कोन है वन तो वन की वेल्यों आपको क्या होगी एक्स और एक्स क कि वेल्यों क्या हो गई 36 डिग्री तो ऑप्षन कोन सा सी हो जाएगा 36 डिग्री नेक्स्ट कुशन है क्वेश्चन नंबर 62 जाता है तो संभावित परिणाम होगी संख्या क्या होगी टाइस को जब आप ट्रो करोगे तो वहां पर क्या क्या सकता है तो उस डाइस के ओपर या तो नंबर वन आएगा टू आएगा त्री फॉर फाइफ सिक्स अब इससे ज्यादा वहां से कोई भी पॉसिबल आउटक पॉसिट होता है वन से लेके शिक्स तक यही इसके पॉसिबल आउटकम है तो टोटल पॉसिबल आउटकम कितना हो जाएगा 6 है नेक्स्ट कोशिण है 62 the pie chart is divided into pie chart जो पाइचार्ट होता है आपके पास में सर्कल की तरह होगा तो यह भी आपका ग्राफ का टॉपिक है इस डिवाइडेर इंटू किसमें डिवाइड होता है तो option इसका हो जाएगा आपका सेक्टर्स जिनको आपन कहते हैं सुर्य सेक्टर्स हो जाएगा त्रिज्य खंड किस तरीके से होता पाईचार्ट आपका अब कर यह इनको सेक्टर्स में डिवाइडेर किया गया होता है कोई भी वैल्यू यहां पर दे जाती है या तो परसेंटेज में होती है या फिर डिग्री में हो सकती है वोटेवर किसी भी वैल अब पर है उसको आप क्या कहते है या तो हम बोलेंगे सेक्टर्स और हिंदी में बात करें दो उसको कहते हैं तो अंजर इसका हो जाएगा option का नंबर सेक्टर्स नेक्स्ट्स है आपके पास में और 64 टेएली मार्गोस का यूज्स किसके लिए जाता है देखो लोडी मिट अपर लिमिट और क्लास मार्ग के लिए तो होता ही नहीं है ठीक है आ वरती या फिर फ्रिक्वेंसी की बात करें जैसे यहां पर क्वेशन है आपके पास में की एक class में कुछ बच्चे हैं अर अर्ट नंबर ओफ चिल्डरन और इदर ले लिए अपने class कि first class में मानलो five student है second class में 10 student है and so on अब इनको टेली मांक जब तुम लोग बताऊगे तो टेलीमाक किसके लिए represent करा जाता है number of childrens या किसी भी number of whatever कोई भी आपके पास में यहां पर object दिया जा सकता है जिनको अपन क्या करते है frequency तो फाइफ है तो फाइफ के लिए आपने को वान टू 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 करेगा लगा number of children को इनटीस केस आगे अगर और भी कोई आपने पास में आता है नंबर को री पर्जेंट करेगा तो नमबर को ही अपन यहां पर आ रहा है या फिर कितने नंबर ओफ इस्टू टू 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 और गोंप फ्रीक्वैंजी नेक्स्ट क्वेशिन है कि 65 a child has a block अब देखो यहां पर block दिये गए है A B C A B C D E A एक बच्चे के पास एक घन के आकार का एक ब्लोक होता है जिसके प्रत्य फलक पर एक अक्षर लिखा होता है जैसा की नीचे दिखाया गया एक घन को एक बार फेका जाता है तो ए प्राप्त करने की प्राइकता आपको यहां पर बताने हैं तो देखो ए आपके पास मे से दो कंडिशन में है एक तो यह है और एक यह है टोटल आपके पास में 123456 पॉसिबल आउटकम तो आपके पास में कितने होंगे और उनमें से यह आपको चाहिए तो एक इतनी बार अक्रोर हो रहा है तो टाइम तो आंसर कितना हो जाएगा टू बाइ इसके लिए हम क्या देंगे तू से यह डिवीजबल हो जाएगा टू बन जा टू एंड टू त्री जा शीक्स आंसर क्या हो जाएगा वान अपन ठीक है यह यह वह गया इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है पाई चाट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पास में है यह एक पाई चाट दिया है सेक्टर ए है सेक्टर बी है और सेक्टर सी है एको दिया गया है 30 परसेंट बी को दिया गया है 40 परसेंट और सी को दिया गया है लिए किसी भी पाइचार के लिए रेंडट बीदि सब्सक्राइब निवान यहां पर यहां पर आपको वैल्यूजद दी गई है परसेंटेजमे Lazm incent s सिक्टर्र, यहां बंस देखो डियों नीकाल का यह से जीरो से जीरो कयन सिरों सबस्क्राइल गया बचा गया 36 x 3 जा गया 108 डिग्री सेक्टर एक के लिए तो आपके पास में ऑप्शन हो गया ऑप्शन फर्स्ट नेक्स्ट क्वेस्टन है इसी का ही वाट इस दिफरेंस बीटून दे सेंट्रल एंगल फोर सेक्टर बी एंड सेक्टर सी अब बी के लिए देखो बी के लिए बी के लिए एंगल चाहिए तो देखो यह अपनी यहाँ पर अभी अभी लास्ट कोशन में इकाला है 100% की वेल्यू कितनी होगे 360 डिग्री और 1% की वेल्यू हो जाती है 360 डिग्री डिवाइड बाई 100 तो यह 1% की वेल्यू आपको चाहिए बी का और सी का तो बी में है 40 पर 1% की वेल्यू 360 डिवाइड बाई 100 और 30 परसेंट इसको गीवन है तो 30 से आप मल्टिप्लाई कर दोगी यह 0 से 0 कैंसिल यहां गया 140 डिग्री और यहां पर अपने निकाल आई था सेक्टर ए और सी के लिए सेम है 108 डिग्री अब इन दोनों के बीच में डिफ्रेंस पूछा है तो डिफ्रेंस देख लों कितने का है 144 में से 108 को माइनस करोगी तो कितना आ जाएगा 148 माइनस करेंगी 144 माइनस 108 कि यह जाएगा इसका 96 नहीं 96 नहीं आएगा माइनस गलत हो गया 108 को माइनस करना है यह से आगया 6 यह जाएगा 36 तो आंसर इसका हो जाएगा 36 तो फिर देखे नेक्स क्वेशिन आपका इसका सिधा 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 फॉर्मला चलता है है 80 तो को आप 80 से मल्टिप्राइब करतों कितना जाएगा 160 तो इन दोनों के बीच में आपके पास में कितनी संख्या होंगी एक एक साथ संख्याई होंगी फिर है नेक्स्ट कोश्चन कोश्चन नमबर 69 डे स्मॉलेस नमबर बाइविच 32 इसमॉलेस नमबर बाइविच 32 शुट भी मल्टिप्लाइड सो एस्टू गेट पर्फेक्ट स्कूर नमबर यानि की 32 को आप किससे गुना करेंगी कि आपके पास में एक पर्फेक्ट स्कूर नमबर आ जाए तो इसका प्राइम कर लोगी 32 है तो 32 को आप क्या कहें दो कि दो दो का पेर आप लेके चलोगी अभी यहां पर देखो टू का पेर नहीं बुन रहा है तो आपको एक एक्स्ट्रा टू की जरूरत पड़ेगी तो किस से मल्टिप्लाइड करेंगे आप तू से अब 32 को टू से मल्टिप्लाइड करूगी कितना जाएगा 64 और 64 किसका हर कि आफ टूनमबर्स एज 145 is it if you square root of one number is three तो और नमबर इस दो संख्या ओंके वर्गों का यह तो दो संख्या आपने मान लीकी एक संख्या है स्क्वाइर है तो X स्क्वाइर बराबर कितना है एक सब परब सबूद ऐसे लगा एक दोलगा आपको पूँछ दो पूछ यहां पर यहां पर रख दो तो यह square equals to 145 में से आप माइनस कर दोगे 9 को तो 5 गए 140 और 4 गए 136 कि यहां पर पूछा है था अधर नंबर इस तो दूसरा नंबर कुन सा हो जाएगा आपके पास में 136 यानि कि दूसरा नंबर आपके पास में जो एड करा गया है दूसरा नंबर आपके पास में क्या था वाई स्कॉयर था तो वाई स्कॉयर क्या एड करा गया था वाई स्कॉयर की वेली कितनी या गई 136 तो यह हो जाएगा इसका आंसर आप्शन नंबर फिर्स्ट अब उसके बाद में हैं next question question number 71 if the volume of cube volume दिया गया है एक घंका और घंका volume क्या होता है side multiply side multiply side यह होता है किसका एक घंका आयतन कितना दिया गया 4913 cm it is equals to 4913 cm क्यों इसको आप क्या कह सकते हो यह एक साइट में करता हूं that is a यह हो गया a to the power 3 is equals to 4913 a को a से multiply करो कि multiply तो क्या हो जाएगा a to the power 3 equals to 4913 आपको दिया गया है then length of side of cube is esto 6 cube की side क्या हो जाएगी आपको एक एक इango करनी है तो क्या हो जाएगा इसका क्या रहना को क्यूब रूट किसका 4913 का निकालने के लिए आफ क्या करते होगि इसका ऊंत्रोगी 49 14v3 अब इसको आप सॉल करोगे कि नशाएगा कै 17 से क्या कैया उतno बंदरा रहे गई यह आगया कि चला जाएगा इट टाइम डिवाइड वन थोर्टी सिक्स आपके पास आएगा क्या बचेएगा 15 और फिर लास्ट में आ जाएगा 3 कि चला जाएगा नाइन टाइम या गया 289 फिर 17 से चला जाएगा 17 टाइम और फिर 17 से चला जाएगा वन टाइम कि तो इसका निकालोगी तो निकालने के लिए इसकी पावर कितनी हो गही सेवं तूध पावर थ्री से क्यों के तो क्या बच जाएगा 77 और युणित आपके पास में कितनी सेंटिमीटर तो आंसर ग्यों ऊप्शन ब्रट्टो 17 सेंटिमीटर फिर है नेक्सट कॉस्टिक आपके पास क्यूब रूट आफ पॉइंट 001331 तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा 1331 तो देखो इसको आप पहले विदाउट पॉइंट आप लिखोगी तो यह हो जाएगा 1331 पॉइंट के बाद में 20 है तो एक बार 0 को छोड़ दो यह चला जाएगा 3 से डिवाइट नहीं सीधा जाएगा 11 से 11 वंजा 11 2 और 3 121 टाइम फिर वापस 11 से जाएगा डिवाइट 11 टाइम और फिर 11 से जाएगा वन टाइम तो यहां पर देखो इसका क्यूब रूट कितना हो गया 11 विदाउट पॉइंट अपन नहीं करा है अब पॉइंट के साथ में आप करोगे तो यहां पर देखो क्या हुआ कि 0.001331 अब इसको आप क्या लिख सकते हो 1331 डिवाइड बाई 123456 और टेन टूदी पावर 6 आप ले सकते हो जब आप इसका क्यूब रूट ले ओगे तो 1331 का तो आगया 11 डिवाइड में 0 का आप हाफ कर दो 60 हैं तो बाहर कितनी आ जाएंगी कि दो जिरो जाएंगी क्या बिल्कुल आ जाएंगी क्यूब रूट लेना आपको तो 33 का पियर चाहिए या फिर अगर मैं आप यहां पर यह कहूं यह हो गई टेन टूदी पावर 6 इसकी पावर कितनी हो गई वन अपॉन 3 तो पावर से पावर को केंसिल करोगी तो टेन एक होगी यह चाहिए कि आप स्थाइब 2 फॉर्प प्लस पीज़ पर्फेक्ट क्यूब एक पूर्ण घंसंक्या है यानि कि यहां पर पी में कितना आप रखोगी वैल्यूं कि यह एक पूर्ण घंसंक्या बन जाये परफेक्ट क्यूब बन जाए तो यहां पर सिधा आँसर पाइफ अन्डेड फोर के जो नेक्स्ट कोईशन है वा जो नेक्स्ट नंबर है पर्फेक्ट क्यूब में एड इस 502 तो फाइफ ऑंडेड टुवल बनाने के लिए पे की वेल्यू क्या होगी तो पी की वेल्यू कितनी हो जाएगी 4 है 12 बनाने के लिए आप कितना 8 कर दोगी आंसर हो जाएगा 8 आंसर हो जाएगा 8 ठीक है 504 है प्लस पी करोगी इसके आगे वाला नंबर है पांसो बारा तो पांसो बारा में से पांसो चार को आप माइनस कर दो यह पी की वेल्यू आ जाएगी माइनस कर दें कितना हो गया 8 आ गया तो पी की वेल्यू किती होगी इसको परसेंट में कनवर्ट करना है तो फॉर रेशो 25 क्या हो जाएगा फॉर अपॉर अपॉन्टिफाइव परसेंट में लेके जाने के लिए 100 से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो 25 से 100 के इंसीर हो गया फॉर टाइम फॉर फॉर जा 16 यह हो जाएगा इसका 16 परसेंट आंसर फिर नेक्स्ट क्वेशन है अटोई मार्क्ड एक खिलोना है जिसकी कितनी वेल्यू रखी गई है 40 इस अवेलेबल फॉर 32 यानि कि 40 रूपी तो उसकी मार्ट प्राइस है जो लेबल है उसके उपर लिखा है रूपीज 40 और वह अवेलेबल कितने में हैं तो अगर उसकी सेलिंग प्राइस की बात करी जाए तो वो कि इस मार्क प्राइज का कितना परसेंट ने तो पूछ है कि 40 के उपर जो डिसकाउंट दिया गया है आठ रुपे का तो वह कितना परसेंट हुआ यानिकि यह पूछा है कि ओट परसेंट आफ एट इस और रुपीज फॉर्टी तो हो जाएगा एट अपॉन 40 percent value के लिए multiply by hundred आप कर दोगे zero से zero cancel हो गया four से eight cancel हो जाएगा two time और two quote and multiply करोगे कितना हो गया twenty percent तो उसने कितने percent का discount दिया था twenty percent का discount दे दिया next question है question number 76 there are 1275 trees in a Chaudhary farm एक Chaudhary farm है जिसके पास में कितने trees है 1275 trees है अब इसमें से कहता है कि आउट ओफ दी 36 percent 36 परसेंट किसका 36 percent of 1275 यह कौन है यह पेड़ फलों के तो यह fruits हो गया है तो उतने उसके चaudhary farm में लगे हुए है fruits तो पूछे how many trees of fruits are there in Chaudhary farm तो 36 percent की value पूछिए तो 36 percent की value निकालो 36 percent means 36 upon 100 अफ का मतलब multiply और यह हो गया 1275 आप इनको आप cancel out कर लो तो cancel out करने पर जो भी answer आएगा क्या आएगा देखो 12 आप शीदे 5 से multiply कर लो multiply आएगा divide 5 2 जा 10 और यह भी चला जाएगा 5 से 5 2 जा 10 55 25 55 25 यह हो गया 36 multiply 25 25 divided by 20 फिर यह चला जाएगा 5 से 5 4 जा 20 55 फिर यह 4 से चला जाएगा 9 इन टाइम कितना बचे गया 9 multiply by 51 9 1 9 9 5 45 45 तो 459 जो ट्रीज है उसके पास में क्या होंगे फ्रूट के ट्रीज है ठीक है यह होगा आपका question number 76 next question है question number 77 को पर को पर सेंटी सेवन है what will be the selling price if a profit of 5% is made selling price आपको पूची है है ठीक है विक्राइम ने पूचा है अगा है अगा है कि सेलिंग प्राइस आपने फाइंड आउट करनी है और देखो दिया हुआ क्या क्या है कि एक साइकल है कितने में अविलेबल है 700 में तो देखो कॉस्ट प्राइस कितनी है 700 और उसके उपर आवर है यानि कि अतिरिक्त शुल्क हो सकता हो उसकी रिपेरिंग करी हो या फिर कुछ लेता है वह सेलिंग करने के बाद में यानि कि फाइफ परसेंट जो भी प्रॉफिट वह लोस होता है किस की ऊपर होता है कॉस्ट प्राइस की उपर होता है तो तो प्रेबर प्रेशनित आप को श्टानिकाल लो तो फाइफ परसेंट और 750 यह वह जाएगा 510 मूलीप्रीट कि मिला है तो selling price आपकी क्या हो जाएगी selling price is equals to cost price plus profit cost price आपकी कितनी होगी 750 और profit कितने हो गया 37.5 अड़को में कर दोगे यह ओप्शन नमबर टू 787.50 पैसे यो गया इसका अंसर है नेक्स्ट आपके पास सॉर्य कि दा एक्स्प्रेशन 4XY प्लस 7 इस इन यह आपको एक एक्स्प्रेशन दिया है एक व्यंजक है और यह कितने यह यहां पर पूछा है तो आपके पास में कितने हैं दो व्यंजक है एक आयत का आपको छेत्र फल बताना है जिसकी लैंद और ब्रित लंबाई और चोड़ाई क्या-क्या देदी लंबाई है आपके पास में नोवाई और चोड़ाई है टो आपके फोर वाई स्क्वार तो देखो जो कि आयत का डो चेत्र फल ऑता है एलिए और अव्यक्ते ग्रेंगर दैट इस एक्वास टू लैंथ मुल्टिप्लाई ब्रिट तो लेंथ कितनी हो गई नोवाई और नोवाई को किस से मल्टिप्लाई कर देना है एक क्वेशन है इसकी वैल्यू पूची है एक एकस्प्रेशन आपको दिया गया है था-वेल्यू क्या हो जाएगी x-y multiply करना है एक प्लस बाइब प्लस य-z multiply by y-plus-z plus z-z-x multiply z plus X Distributive Property का Use करेंगे X पहले multiply होगा X से तो क्या देगा X square plus XY फिर Y को आप multiply करोगे – X Y और माइनस में Y square यह तो होगे इसका अब बात करेंगे इसकी Y की value Y से multiply, फिर Z से multiply Y square plus Y Z अब – Z multiply होगा Y से फिर जेड़ से यह होजाएगा माइनस YZ और माइनस में Z to the power to कि एगे तूदी पावर तो फिर प्लस यहाँ पर हो जाएगा Z square प्लस में XZ मैं XZ और मैंनस में XSquire कुछ एक वेल्यू यहाँ पर है एक स्क्वाइर प्लस में है एक स्क्वाइर माइनस में लास्ट लास्ट यह कैंचल हो गया माइनस एक सेट प्लस एक सेट कैंचल हो गया जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा एक स्वाइज से एक स्वाइज केंचल हो जाएगा वाई स्क्वाइज से वाई स्क्वाइज स्क् प्लास यह क्या होजाएगा Y sq The 2- Multi पूछा है मुल्टिप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है कि ऐसा नंबर जिसको उसी से भी मुल्टिप्लाइ करोगे तो क्या जाएगा वन आएगा तो टेन टूठ सब्सक्राइब लेलोगे तो one upon 10 थी पावर फाइफ दोनों को मल्टिप्लाई करोगी इसका जो रह क्या हो गया वन अपन एंसर का है option number 3 10 to the power minus 5 next question है question number a teaspoon number 82 value- Saturnibo पूछी है यह बी अपने exponent Chamber klaus related question है मैंन स्फेटोन लिए पावर है भी मैं फ्वावर मैंनस तो दिगावर 3d मार्टंफलाइम मैं मैंनस फिट विसीम उप्वर 6-0 करोगे क्या हो जाएगा 1-2 to the power 1 करोगे क्या आएगा minus 2 to answer check कर लो minus 2 option number 2 next question है 83 यह भी अपने power and exponents related question है minus minus 2 to the power m plus 1 multiply में है minus 2 to the power 4 is equals to minus 2 to the power 6 अब बेस सेम है न तो minus 2 to the power क्या हो जाएगी power add कर दोगे तो m plus 1 और plus 4 equals to minus 2 to the power 6 equal में है तो देखो बेस सेम है तो इनकी वह powers भी होंगी वह कैसी होंगी सेम होंगी तो m plus 1 plus 4 equals to 6 m plus 5 equals to 6 m की वेल्यू क्या हो जाएगी 6-5 it is equals to 1 यह हो जाएगी आपके पास में 1 की वेल्यू में की वेल्यू 1 next question है 84 अब इसकी वेल्यू पूछी कि यह किसके equal है तो 2.1 multiplied 10 to the power minus 6 है तो 2.1 divided by power नीचे आ जाएगी तो पावर हो जाएगी positive 10 to the power 6 यह पावर को यह point को आप अटाओगी तो एक 10 नीचे आ जाएगा तो total 10 to the power कितनी हो जाती है योगया 21 upon 10 to the power 7 तो 21 में 7 प्लेस चोड़ के आपको क्या लगाना है पॉइंट तो 1 2 3 4 5 6 7 and then point and then 0 योगया इसका आंसर तो चेक कर लो 0.5 times 0 and 21 option number first आपका correct answer होगा कि next question है तो common factor of समान्य गुडनखन बताना है इन तिनों नंबर का तो देखो 10 AB और 10 AB को आप क्या कहते होगे 10 AB is equals to 10 multiply A multiply B इसे तरीके से है 10 AB equals to 10 multiply AB और 20 30 BC इसको आप कहते होगे 10 multiply by 3 कह सकते है भी multiply C हो गया लास्ट नंबर आपके पास में 50 C इसको आप क्या कहते होगे 10 multiply by 5 multiply C multiply A तो आप देखो आपको कॉमन जो एक फेक्टर जा रहा हो कौन है 10 है बाकी इनके आलाव कोई भी कॉमन फेक्टर नहीं है तो आंसर क्या हो जाएगा 10 आप्शन नंबर फरस्ट आपका और 9 को आप कह सकते हो 3 whole square बीच वाली मिडल टर्म देखो नेगेटिव है एस्क्वाइर बी स्क्वाइर है तो एप्लस भी का बनाने के लिए यहां पर अपने कुछ यह तूए भी अब एक ही जगाए आपके पास में क्या है कि इस इस की वैल्यु क्या हो जाएगी यह दिया हुआ है 0.645 multiply तो इसको आप क्या है सकते हो 0.645 का all square plus 2 multiply में आपको दे दिया 0.645 multiply 0.355 और plus 0.355 0.355 तो इसको क्या कहता हो कि 0.355 का whole square तो देखो 0.355 whole square है पहले अंदर वेल्यू है उनको एड़ कर लो तो एड़ करोगे तो कितना हो जाएगा यह आजाएगा 1.000 तो इसको आप वन ही कह सकते हो और इसका क्या करना है square और वन का square क्या होता है one option number एक आपका सही हो जाएगा next question है 90 square is equal to 90 square है जो अभी formula आपन यूज करे थे वही फॉर्मला है तो 99 को आप क्या कह सकते हो कि 99 कि इसको इस इकोस्टू इसको आप कहते होगे 90 प्लस नाइन का whole square में आप इसको तो ब्रेक करोगी तो फर्स्टम हो जाएगी फर्स्टम का square प्लस टू मल्टिप्लाइफ फर्स्टम मल्टिप्लाइफ सेकिंड टर्म और प्लस कि सेकिंड टर्म का whole square अब यह मेंच कर लो कौन से में 90 square 290 multiply 9 प्लस नाइन स्कॉर्ण नमबर वन आपका करेक्ट है फिर नेक्स क्वेशन है 89 the value of यहां पर दूसरी identity आप यूज करोगी a square minus b square का अब देखो आइडेंटिटी क्या होती है a square minus b square equals to a plus b multiply a minus b और यहां पर value आपको ते दी 0.68 का whole square माइनस करना है 0.32 का whole square यह हो गया a और यह हो गया b a plus b to 0.68 plus 0.32 multiply 0.68-0.32 इन दोनों को एड़ करोगे यह हो जाएगा 1.00 क्या कहें दो कि 1 multiply में इसमें से माइनस करना है तो 0.8-266-3 तो 0.36 को 1 से multiply करोगी क्या आएगा 0.36 option number 4 आपका सही होगा ठीक कि फिर नेक्स्ट आपके पास 90 यहां पर भी factorization का काम है अब देखो यहां पर value दीवी है कि if x square minus x minus 42 equals to x plus k multiply x plus 6 तो k की value आपको पूछी है अब यहां पर देखो यह without factorization है यहां पर इनके दो factor दिए हुए तो इसका आपको क्या करना है factorization तो यह हो गया x square minus 42 को break करना है तो इसका factorization हो जाएगा माइनस में 7x और प्लस में 6x 6 में से 7 जाएगा माइनस बचे का दोनों का multiply कि x square का coefficient plus minus 42 का multiplication होना चाहिए तो 67-42 हो रहा है माइनस में चाहिए अब यहां पर दो-दो का factor उठा लो common लेंगे x यहां से क्या रहे गया x minus 7 remaining plus इन दोनों में से 6 common आएगा क्या बच गया x-7 x-7 दोनों में से common है और क्या बच गया x plus 6 और यह equal दिया हुआ था किसके x plus k multiply x plus 6 x plus 6 से x plus 6 cancel हो गया दोनों तरफ common दिया हुआ है x-7 x plus k के बराबर होगा तो x-7 equals to x plus के x से x cancel हो जाएगा के की वेली कितनी रहे गई माइनस 7 तो option number इसका 4 सही होगा नेक्स्ट क्वेशन है वेन वेन वी फेक्टराइज जब भी हम किसी टर्म्स कौ faktorize करें expression को फिक्टराइज करते हैं वी राइट इत एज ड्यश अफेक्टर कहरा है तो आपस में कैसे मल्टिप्लě्कीसिन में मुल्टिप्लीकिसिन को क्या करते आप है आप यहाप प्रौत आंसर क्या हो जाएगा पर любि इनको डिवाइड करना है तो देखो डिवाइड करने के लिए किसको डिवाइड करना है 26 26 x y multiply by x plus 5 multiply y minus 4 डिवाइड करना है किस से 13 x multiply y minus 4 से y minus 4 से y minus 4 complete factor cancel हो जाएगा x से x cancel हो जाएगा और 13 से 26 चला जाएगा टू टाइम और यह यहां पर क्या बच गया वाई तो आंसर क्या रहेगा आपके पास में 2y next day is a bar graph is a bar graph that shows data in intervals to intervals में देखो कौन सा डेटा है एक बार ग्राफ जो अंतराल में आगरे दिखाता है तो अंतराल में देखो बार ग्राफ नहीं दिखाता है पाई चार्ट नहीं दिखाता है लाइन ग्राफ भी नहीं दिखाता तो आंसर क्या हो जाएगा इस्टो ग्राफ ठीक है पिर नेक्स कोईशन है इसका होगे हिस्टो ग्राफ नेक्स कोईशन है ग्राफ डिस्प्लेश डेटा दाट चेंजेस कंटिनुसली ऑवर पीरियड ऑफ टाइम होता है एक ग्राफ जो आंकडी को प्रदर्शित करता है समय के साथ लगातार बजलता रहता है उसको हम क्या कहते हैं लाइन ग्राफ प भी देक हो में तो यहाँ पर आप जब इंट्रुफ़ की बात करेंगे तो अ मिसमें जाएंगे साथ ह्टा लगाता बदलता रहता है अब समय के साथ देखो जब भी आप लाइन ग्राफ बनाओगी इस तरीके से इधर मैंने ले दिया समय है और इधर मैंने कोई भी एक डेटा दे दिया तो जैसे जैसे समय बढ़ेगा इसके अकोर्डिंग डेटा भी बढ़ता जा रहा है सपोज यह टाइम और टेंपरेचर का लेकिन जो यह बात कह रहा है कि आंकड़े समय के साथ में वहां पर बदलते रहेंगी ठीक है तो वह किसमें होता है सिर्फ और सेफ लाइन ग्राफ में होता है ठीक है फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि विच पॉइंट लाइज ओन वाई एक्सिस वाई एक्सिस पर कौन सा पॉइंट होता है कि वाई एक्सिस पर एक्स का जो कॉडिनेट है वह जीरो होता है तो देखो यहां पर एक्स की वेल्यू आपको दी गई है यहां पर X की value है यानि कि यह तो Y axis पर नहीं हो सकता यहां पर भी X की value दी है यह भी नहीं हो सकता यहां पर X की value यह भी नहीं हो सकता यहां पर देखो X 0 है य का पॉइंट दिया गया है तो इसका answer क्या हो जाएगा option number 3 फिर है the point 40 जीरो लाइज ओन विचाव दफॉलिंग बिंदू चार जिरो निम लिखते में से किस परिस्तित है चार जीरो है ना तो यह हो गया एकस का और यह हो गया आपके पास में वाई का एक बुझ हो गया और एक कोटी हो गया बुझ आपके पास में जो वाई की वैलियो हो जीरो होगी ठीक है और एकस की वैलियो आपके पास में फोर एकस की वैलिए यह जीरो है तो वह किस के ऊपर होगा एकसे के ऊपर होगा तो ए to minus two minus two is near near to x-axis या near to y-axis near to origin या फिर क्यों इक्विदिस्ट फ्रॉम xy xx के निकट होगा yx के निकट होगा मूल बिंदू के निकट होगा आप देखो इसको जब आप इंडिकेट करोगी minus 2-2 है तो यहाँ पर ले लिया एक्स की बी वेल्यू minus 2 यहाँ पर कह दिया कितने की डिस्टेंस की है 21 कि इसकी क्या है दूरी है ठीक है मूल बिंदू के निकट भी यह नहीं हो सकता जब मूल बिंदू से वैल्यू निकालोगे तो इन से ज्यादा निकलेगी ठीकि यहां पर आप पाइथागुरस प्रॉपर्टी का यूज करोगे दोई का यह हो गई द तो देखो एक्स एक्स से भी यह दो काई की दूरी है तो आंसर क्या हो जाएगा इसका इक्यू डिस्टेंट फॉर्म एक्स एक्स एंड य एक्स फिर है 98 98 देखो क्वेशन केता था नंबर इस डिवीजिबल भाई नंबर आपको दे दिया टू वन फोर सिक्स फाइफ एट से डिवीजिबिटी रूल इसके लिए आपको आना चाहिए पहले आप चेक करोगे सेवन से तो देखो थ्री का तो क्या होता है कि सम अफ डिजिट्स सेवन है 13 18 26 और 26 और 32 33 33 है 3 से डिवीजिबर होता है बिल्कुल होता है ठीक है और यह हो गया अब आप सेवन से चेक करोगे तो सेवन से चेक करने का देखो रूल क्या होता है टू फोर तू वन फोर सिक्स फाइफ एट सेवन है यूनिट डिजिट का क्या कर दो डबल कर दो कितना हो गया 14 बाकियों में से क्या कर दो माइनस कर दो तो माइनस करोगे 14 को देखो कितना आएगा अब तो वन फोर शिक्स फोर फोर अभी नहीं कर सकते तो क्या करेंगे वापस यूनिट डबल कर दो फोर टू जा कितना हो गया इट इसको तो यहां से अटा दो और बाकियों में से क्या कर दो माइनस कर दो वापस इसको और सिंप्लिफाई कर लो तो 6 का डबल हो जाता है 12 तो 2, 1, 4, 5 इसका डबल बाकियों में से माइनस करोगे तो 12 को माइनस कर दो आगे और बढ़ जाओ 3 का डबल कर दो 9 तो 213 में से माइनस कर दो 214 आगिया शोरी शोरी जोरी जिरो और ये 104 ये आगया 213 में से आपको नाइन को माइनस करना है तो 13 ये हो गया जीरो ये हो गया 204 और 204 में भी आप वापस इसका डबल कर लो फोर का डबल क्या हो जाएगा एट और 20 में से एट को माइनस करोगे कि इसके लिए अपन सिदा सिदा चिक कर सकते हैं सेवन की टेबल पर ट्वाल नहीं आता है इसलिए सेवन से भी डिवीजिवल नहीं होगा कि फिर 11 के लिए चेक करना है तो 11 के लिए अल्टरनेट डिजिट्स को एड़ करोगे तो टू कि टू के साथ 4 5 और 7 को एड़ कर तो कितना हो जाएगा टूर 466 और 511 11 और 718 बाकी की जो डिजिट्स एवन को एड़ कर तो 1 और 6778 15 तो 18 में से 15 किया कितना बचेगा आपके पास में 3 और 311 के लिए जो रिमेंडर है वो या तो जीरू आना चाहिए था या फिर 11 का मल्टीपल आना चाहिए था वैसा कुछ ही नहीं है तो आपने पास में ले दे के क्या बचा 3 बचा तो 3 से यह डिवीजिबल होता है नेक्स कोशन देखो सेकिंड लास्ट कोशन है यानि कि एक्सपेंडेड फॉर्म आपको बतानी है कि ABC अगर आपके पास में एक नंबर है कि इसके एक्सक्ष्टिट फॉर्म क्या होगी यह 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 वन स्वे यानि किकाई पे यह टैंस पे दहाई का अंक्त है और यह क्या हो जाएगा इसका फर्स्ट करेक्ट आंसर नेक्स देखो लास्ट कोशन है क्वेशन नमबर हंड्रेड और यह कहता है कि वैन नंबर इस अल्वेज डिवीजिबल बाइन 90 कोई संख्या हमेशा नभब से कभी विवाज्य होती यानि कि एक संख्या कोई भी संख्या होगी ह संख्या में नहीं मालूम कि वह संख्या कोन है सेिरी के यहाँ पर यह जितने भी नंबर है नबया क्या होना चाहिए एक फेट्र होना चीजिए तो देखो 90 के लिए जब आप फेक्टर बना जबनावेश्य को इस तो नो का मळिप्लिकिशन होता है 90 होता है option number आपका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा और साथ ही साथ यह कैसे होने चाहिए यह दोनों फेक्टर को प्राइम आपका होना चाहिए यानिकी सह भाज्जे सिंख्य होनी चाहिए तो यह नहीं है तो यह तो नहीं है नो और 10 को कितना आएगा नब आएगा तो इससे हो सकता था लेकिन इसने मना कर दिया कि विवाज्य नहीं है तो यह भी कंडिशन अपनी दे सकते हैं अगर नहीं नहीं होता तो अपना अंसर यह भी सीव जाता यदि यह है तीन और बीस का जो multiply कितना होता है 60 होता है 90 तो हुआ ही नहीं तो यह option तो वैसे अला गया तो अपने पास में क्या बच गया यदि यह है दो और 45 दोनों से विवाज्य है तो यह अपना वीडियो सॉल्यूशन था आपकी जो डीटीए स्वी थैंक यू है वागूड डे बाए बाए